नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Janhit Awaz और मैं हूं राशिद। खबर है पटियाला हिंसा मामले को लेकर, जहां इस मामले में अभी तक क्या हुआ है, कितनी गिरफ्तारी हुई है, किस पर आरोप लग रहे हैं और इस घटना का मास्टरमाइंड किसको बताया जा रहा है और किसका नाम सामने आया है, ये सारे नाम मैं आपके सामने पेश करूंगा और सारे जो इस मामले में क्या-क्या घटनाक्रम हुए हैं, क्या-क्या जांच चली है, ये सभी मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपके सामने कुछ नाम लेता हूं जिनकी अभी तक गिरफ्तारी हुई है। नौ ये नाम हैं: हरीश सिंगला, जग्गी पंडित, शंकर भारद्वाज, कुलदीप, दलजीत सिंह, राजेंद्र सिंह, इन सभी को पटियाला से गिरफ्तार किया गया है और देवेंद्र सिंह को हरियाणा के जींद से गिरफ्तार किया है और शिवदेव को फतेहगढ़ से इसकी गिरफ्तारी हुई है। इस पूरी घटना में जो सबसे बड़ा नाम सामने आया है, जैसा कि हमने बीते दिन प्रोग्राम में आपको बताया था कि कैसे ये मामला हुआ, कैसे वहां पर बवाल मचा, शिवसेना और सिख के लोग दोनों तलवार लेकर सड़कों पर उतरे और कैसे वहां मामला बढ़ा। आखिर ये मामला अचानक हुआ या फिर एक सोची समझी साजिश थी? जो भी पंजाब में घटनाक्रम हुआ है उसमें सबसे बड़ा नाम साजिश के तौर पर निकलकर सामने आया है बरजिंदर सिंह परवाना का। इसको मास्टरमाइंड बताया जा रहा है जो पूरा घटनाक्रम घटा है। आखिर इस मामले में ये जो नाम सामने निकल कर आया बरजिंदर सिंह परवाना, इसके साथ ही कई सवाल खड़े होते हैं कि कौन है ये बरजिंदर सिंह परवाना, क्या करता है, कहां से आया है और क्या इसकी भूमिका रही है। मैं आपको बता दूं कि अभी पंजाब पुलिस इस मामले में जांच कर रही है, इन सभी से गिरफ्तारी हुई है, पूछताछ की जा रही है। मैं अब आपको लेके चलता हूं बरविंदर सिंह परवाना के बारे में बताने के लिए आखिर ये कौन है, जिनकी उम्र है सैंतीस साल और कई मामले दर्ज हैं। राजपुरा का ये रहने वाला है और बरजिंदर सिंह परवाना उर्फ सन्नी नाम से इसको जाना जाता है। इसकी बाजू पर Jarnail Singh Bhindranwale का टैटू है जिसके जिससे प्रभावित है और उसी की थोड़ी गतिविधियां बताते हैं कि आखिर ये इन, ऐसे बयान देते हैं। कई बयान दिए हैं इन्होंने और इनको लेकर मामले दर्ज हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जमानत पर बाहर है। दो हज़ार सात में ये सिंगापुर गए थे और उसके बाद वहां सत्रह महीने घूमने के बाद भारत लौटे। उसके बाद इनके जीवन में पता नहीं क्या बदलाव आए। उस धार्मिक दीवान लगाकर सिखी का प्रचार किया, जिसके बाद यहां से एक इनका अलग ही रुख शुरू हो गया। उसके बाद दमदमी टकसाल जत्था की शुरुआत की, जिसके बाद अलग से नारा दिया गया और अलग से प्रचार शुरू किया गया और इस टकसाल, इस जत्थे का प्रमुख बन गया। उसके बाद से शुरू होता है इनका जीवन, जिनको जाना जाता है टकसाल प्रमुख के रूप में और नाम निकलकर सामने आता है बरजिंदर सिंह परवाना। कई भड़काऊ भाषण, बाजू पर टैटू, Jarnail Singh Bhindranwale से प्रभावित हैं और कई केस दर्ज हैं और जमानत पर बाहर हैं।
पुलिस इन्हें गिरफ्तार कर लिया है और अब इनसे पूछताछ जारी है और जांच अभी जा, मैं आपको बता दूं कि अभी इन्हें साजिशकर्ता बताया गया है, मास्टरमाइंड बताया गया है, लेकिन अभी जांच में क्या निकलकर सामने आता है ये देखने वाली बात होगी, क्या खुलासे होते हैं। क्योंकि जैसा मैं आपको बता दूं कि जहां आम आदमी पार्टी इस मामले में कह रही है कि ये शिवसेना और सिखों के द्वारा जो घटनाक्रम हुआ है, जो हिंसा फैली है, तो वहीं कांग्रेस और बीजेपी दोनों इस मामले में आम आदमी पार्टी पर इसका आरोप मढ़ते हुए कह रही है कि ये आम आदमी पार्टी उसकी नाकामी है। और देखा जाए तो जुम्मा जुम्मा चार दिन हुए वहाँ पंजाब में आपकी सरकार बने हुए, आखिर ऐसे में वो क्या कर लेगी और अपने ही राज्य में ऐसा माहौल बनाना आखिर कौन सी सरकार करती है। लेकिन जो इसमें विपक्षी होते हैं, देखा जाता है जो विपक्षी होते हैं वो ज़्यादातर माहौल ऐसा बनाते हैं। अब इस मामले में क्या निकलकर सामने आता है, ये बरविंदर सिंह परवाना क्या नए खुलासे करते हैं या फिर इस पूरी साजिश को लेकर जो बड़ी बातें सामने आती हैं वो हम आप तक पहुंचाएंगे। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त और देखते रहिए Janhit Awaz.